अपनी स्क्रीन पर इस तस्वीर को जरा ध्यान से देखिए, टकटकी लगाकर देखिए, तन की नहीं बल्कि मन की आंखों से देखिए, क्योंकि ये वही तथाकथित राम राज्य है जिसके नाम पर साल 2017 में उत्तर प्रदेश की जनता ने दिल खोलकर भारतीय जनता पार्टी को 300 से अधिक सीटें दी थी। ये वही राम राज्य है जिसे पा लेने की इच्छा से उत्तर प्रदेश की जनता ने दोबारा श्री योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री बनाया था। मगर सरेआम एक मुस्लिम युवती के चेहरे से हिजाब हटाकर कुछ लोगों ने उत्तर प्रदेश की शासन व्यवस्था के चेहरे से नकाब हटा दिया है। इस घटना पर हम विस्तार से बात करेंगे और कुछ विशेष बातें आपको बताएंगे, ध्यान से सुनिएगा। गर्मियों का टाइम आ गया है, आप भी ये महसूस कर रहे होंगे कि बिजली कटौती चौड़िया के शुरू हो गई है। इसे लेकर मेघालय हाईकोर्ट ने कुछ बेहद महत्वपूर्ण बातें कही हैं और सरकार को जबरदस्त वाली फटकार लगाई है। आप सभी को उसे सुनना चाहिए और अपने अपने राज्य के सत्ताधारी दलों को मेघालय हाईकोर्ट की इन टिप्पणियों की तरफ ध्यान आकर्षण कराना चाहिए। वहीं राहुल गांधी के खिलाफ मानहानि का एक और मामला चर्चा में आ गया है। सोशल मीडिया पर लोग अंदेशा जता रहे हैं कि क्या एक बार फिर से राहुल गांधी को भयंकर तरीके से घेरा जा सकता है? क्या कर्नाटक में हार का बदला लेने की तैयारी चल रही है? यानी क्या राहुल गांधी फिर से बुरी तरीके से फंसने वाले हैं? पिछले दिनों कानून मंत्री किरण रिजिजू और उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी ने सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम सिस्टम पर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट से इन दोनों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की गई थी। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने आज क्या कहा है वो भी आपको बताएंगे। अडानी मामले की जांच के लिए सेबी ने सुप्रीम कोर्ट से और ज्यादा वक्त मांगा था। आज इस पर सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ इस पर भी चर्चा करेंगे। वहीं the Kerala story film पर बैन का आरोप लगाते हुए निर्माताओं ने तमिलनाडु सरकार के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। इस पर तमिलनाडु सरकार ने बड़ा तगड़ा वाला जवाब दिया है। इन सभी मुद्दों पर बेहद कम शब्दों और आसान भाषा में आपसे चर्चा की जाएगी। अनुरोध बस इतना सा है कि वीडियो को अंत तक देखा करिए, जल्दीबाजी बिल्कुल ठीक नहीं है। पहली बार देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को फॉलो और लाइक कर लीजिए, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके घंटा बजा दीजिएगा, वहीं बगल में ज्वाइन का बटन भी है, जल्द से जल्द हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। देश में मीडिया के नाम पर अब सिर्फ सोशल मीडिया ही बचा है, वो भी इसलिए बचा है क्योंकि आप हमारे साथ हैं। इस क्यूआर कोड या फिर मोबाइल नंबर का प्रयोग करते हुए हमें आर्थिक रूप से मजबूत करने का प्रयास जरूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। यदि ये वीडियो आप मोबाइल हाथ में लेकर देख रहे हैं तो मोबाइलवा थोड़ी देर के लिए नीचे रख दीजिए, क्योंकि दोनों हाथों से ताली बजानी है, जोर जोर से ताली बजानी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था और महिलाओं की सुरक्षा इतनी दुरुस्त हो गई है कि आप बिना ताली बजाए रह ही नहीं सकते। कॉलेज के कार्यक्रम के लिए क्लासमेट के साथ बुलेट पर बैठकर सामान लेने जा रही मुस्लिम युवती को बोलेरो सवार कुछ शरीफ जादों ने घेर लिया और अपनी सुंदर परवरिश का परिचय देते हुए पहले तो इन बदमाशों ने कुछ दूर तक पीछा किया, फिर सरेआम सड़क पर इन्हें रोककर, लड़की को रोककर इसके साथ बदतमीजी करने लगे। कुछ देर बाद रामराज्य को और ज्यादा मजबूत करते हुए इन मां के लाडलों ने युवती के चेहरे से हिजाब खींचना शुरू कर दिया।
दैनिक भास्कर के अनुसार बुर्का खींचते हुए इन लोगों ने युवक और युवती का परिचय पूछना शुरू किया और बाकायदा इनका वीडियो भी बना रहे थे। थोड़ी देर के लिए उस लड़की की मानसिक स्थिति की कल्पना करके देखिए, जिसे सरेआम पांच छह गुंडे घेर कर उसका हिजाब खींचते हैं, उसका बुर्का खींचते हैं और सरेआम उसका वीडियो बनाते हैं। एक बार उस पीड़ित लड़की के स्थान पर अपनी घर की बिटिया को रखकर सोचिए, और यदि आप ये सोच रहे हैं कि ये तो दूसरे का मामला है, दूसरे धर्म का मामला है, तो इंतजार करिए, बहुत जल्द आपको भी इसका सामना करना पड़ सकता है। मगर उस वक्त भी बहुत सारे लोग यही सोचेंगे कि ये तो दूसरे का मामला है, हमसे क्या। इस खबर के अनुसार ये घटना तेरह मई की है, लेकिन तेरह मई की ये इकलौती घटना नहीं है। उसी दिन उत्तर प्रदेश में ही मेरठ में इसी तरह की एक और घटना हुई, जहां पर सरे बाजार कुछ मुस्लिम लड़कियों के चेहरे से हिजाब हटाया गया। मुस्लिम युवतियों के साथ जो युवक थे उन्हें जमकर पीटा गया। लड़कियों ने जब बचाने की कोशिश की और कहा कि ये हमारे दोस्त हैं, मार क्यों रहे हो, तो रामराज्य के रक्षकों ने कहा कि कैसे दोस्त हैं तुम्हारे, हिंदुओं को दोस्त बनाओगे तुम लोग। हिजाब वाला मामला कर्नाटक में तो फेल हो गया, लेकिन ऐसा लग रहा है कि उत्तर प्रदेश में अब इसकी नई टेस्टिंग करने की तैयारी हो रही है। वरना यदि कानून का राज होता तो फिर कैसे किसी की इतनी हिम्मत हो सकती है कि इस तरह से सरेआम किसी महिला का हिजाब खींच दिया जाए। क्या रामराज में भी इसी तरीके से महिलाओं के साथ अभद्रता की जाती थी? किसी के पास भगवान राम का फोन नंबर हो तो जरा पता करके बताइएगा। उम्मीद है राम का फोन नंबर भी उनके पास रखा होगा, क्योंकि हमारे बीच कुछ लोग ऐसे भी हैं जो डायरेक्ट रावण को फोन करके बात करते हैं, बताने की जरूरत तो है नहीं। उम्मीद है उनके पास भगवान राम का भी फोन नंबर होगा, तो पूछकर बताएं। वैसे भी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ वालों से तो कोई उम्मीद बाकी नहीं रह गई है। जंतर मंतर पर हफ्तों से धरना दे रही महिला पहलवानों की बात आज तक नहीं सुनी गई। जो नियम है, जो कानून है, उनके हिसाब से भी कार्रवाई नहीं की जा रही है। शायद इसी को भोजपुरी में लाशरम घोर घार के पी जाना कहते हैं। जिस देश में ब्रह्मांड के सबसे लोकप्रिय नेता को the kerala story नाम की फिल्म से प्रेम होता है, जो इसी बहाने महिलाओं की सुरक्षा के प्रति अपनी संवेदना दिखाने का प्रयास करता है, वही व्यक्ति उसी के राज्य में सरेआम देश की बेटियों की इज्जत नीलाम हो रही है। the kerala story को लेकर इसके निर्माता सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे, ये आरोप लगाते हुए कि तमिलनाडु की सरकार ने इस पर शैडो बैन लगा दिया है तमिलनाडु में। अब तमिलनाडु सरकार ने जवाब देते हुए निर्माताओं के दावों का खंडन किया है और कहा है कि हम संविधान के अनुच्छेद एक क के तहत भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए सभी कदम उठा रहे हैं। राज्य में फिल्म पर किसी तरह का बैन नहीं लगा है। दरअसल हिंदी में फिल्म को तमिलनाडु राज्य के 19 मल्टीप्लेक्स में रिलीज किया गया था 5 मई को, मगर मल्टीप्लेक्स के मालिकों ने खुद ही फैसला किया 7 मई को कि फिल्म की स्क्रीनिंग बंद कर दी जाए, क्योंकि इस फिल्म की आलोचना हो रही थी। इस फिल्म में जाने माने अभिनेता नहीं थे, इस फिल्म का प्रदर्शन खराब था, दर्शकों का कमजोर रिस्पांस था, यानी कि लोग इन फिल्मों को देखने नहीं जा रहे थे। ऐसे में इस फिल्म को मल्टीप्लेक्स ने खुद ही हटाने का फैसला किया। इसके साथ ही तमिलनाडु सरकार ने यह भी कह दिया है कि याचिका की आड़ में the kerala story बनाने वाले लोग, यानी कि फिल्म निर्माता, अपनी फिल्म के लिए प्रचार हासिल करना चाहते हैं और अदालत की प्रक्रिया का दुरुपयोग कर रहे हैं। वैसे फिल्मों को विवादों में घेर कर सस्ती लोकप्रियता पा लेना भी एक अच्छा तरीका बनता जा रहा है। कुछ दिनों पहले एक फिल्म आई थी भीड़, जो कि कुछ साल पहले कोविड 19 के दौरान हुए लॉकडाउन पर बनाई गई थी। दिखाया गया था कि कितनी ज़बरदस्त व्यवस्था भारत सरकार ने अपनी जनता के लिए किया था और जनता किस तरह से जीवन का आनंद लेते हुए एक शहर से दूसरे शहर की तरफ टूर एंड ट्रेवल्स कर रही थी। मैं व्यक्तिगत अनुभव से बता रहा हूं, इस फिल्म को देखने के लिए मैं तीन बार मल्टीप्लेक्स में गया था। तीन दिनों तक लगातार मुझे एक ही बात बताई गई कि दर्शक नहीं है, इसीलिए फिल्म नहीं चलेगी। दूसरे दिन जब फिल्म दिखाने से इनकार किया गया तो बहाना यह था कि यदि दस की संख्या में दर्शक होंगे तो फिल्म चलाई जाएगी, आज दर्शक नहीं है, कल आइएगा। और जब मैं तीसरे दिन गया तो भी यही कहा गया कि दर्शक नहीं है। इसके बाद मैंने कहा पांच लोग हम हैं ही, पांच टिकट और मैं खरीद लेता हूं, एक्स्ट्रा टिकट खरीद लेता हूं, अब तो फिल्म चलाइए। इसके बावजूद मल्टीप्लेक्स ने फिल्म नहीं चलाई। उस दिन मुझे भी यह संदेह हो रहा था कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जानबूझकर इस फिल्म को देखने से जनता को रोका जा रहा है, मगर दर्शक का ना होना भी एक कारण हो सकता है। मैं कोई बात दावे के साथ नहीं कह सकता। संदेह पैदा होना लाजमी है क्योंकि ये फिल्म कोरोना महामारी के दौरान सरकार की दुर्व्यवस्थाओं की पोल खोल रही थी, ऐसा फिल्म के ट्रेलर से पता चला था। फिल्म तो आज तक मैं नहीं देख पाया। देश में जजों की नियुक्ति को लेकर पिछले कई सालों से सरकार के लोग अलग अलग तरीकों की बात करते रहे हैं। पिछले दिनों कानून मंत्री और उपराष्ट्रपति जी ने भी इस मामले पर विवादित टिप्पणी की थी, जिसके विरोध में Mumbai lawyers association supreme court पहुंचा था और इन दोनों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की थी। मगर आज सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर याचिका को खारिज कर दिया और इस बात को सही ठहराया कि भारत के माननीय सुप्रीम कोर्ट की विश्वसनीयता आसमान छूती है, इसे व्यक्तियों के बयानों से मिटाया या प्रभावित नहीं किया जा सकता। इस याचिका में कहा गया था कि उपराष्ट्रपति और कानून मंत्री जैसे दो लोक पदाधिकारियों ने संविधान में विश्वास की कमी दिखाते हुए अपनी आस्था यानी सुप्रीम कोर्ट पर हमला करके सम्मान की कमी दिखाया था। मगर आसान भाषा में कहें तो सुप्रीम कोर्ट ने यह माना है कि सुप्रीम कोर्ट की जो विश्वसनीयता है वो चरम पर है, ऐसे किसी के कुछ बोल देने से कोई असर होने वाला नहीं है। जनवरी महीने में अमेरिका की एक संस्था द्वारा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के घनिष्ठतम मित्र गौतम अदानी पर दुनिया का सबसे बड़ा कथित फ्रॉड करने का आरोप लगा था। सेबी को इस मामले की जांच के लिए दो महीने का वक्त दिया गया था, जो कि पिछले दिनों दो मई को ही पूरा हो गया। इसके बाद सेबी ने सुप्रीम कोर्ट से और अधिक वक्त देने की मांग की थी। पिछली बार सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ताओं ने कहा था कि सेबी पहले से ही अदानी मामले की जांच कर रहा है और उसके पास तमाम डाटा भी उपलब्ध होंगे, क्योंकि सेबी ने सुप्रीम कोर्ट में कहा था कि मामला बहुत जटिल है, लेन देन का हिसाब करना और जांच करने में लंबा वक्त लगेगा। अब सेबी ने सुप्रीम कोर्ट में बताया है कि हम पहले से अदानी मामले की कोई जांच नहीं कर रहे हैं। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने सेबी द्वारा दायर आवेदन पर, जिसमें जांच के लिए अधिक समय मांगा गया था, उस आवेदन पर सुप्रीम कोर्ट ने 10 जुलाई तक सुनवाई को स्थगित कर दिया है, यानी कि लगभग पांच महीने का वक्त यूं ही मिल गया। जैसा कि मैं समझ पा रहा हूं, कानून की भाषा को समझने में गलती भी हो सकती है, इसीलिए स्क्रीनशॉट लगा दिया है, आप लोग चाहें तो रोककर पढ़ लीजिए।
अब पहले बिजली कटौती की समस्या पर बात कर लेते हैं, फिर बात करेंगे कि क्या एक बार फिर से राहुल गांधी को घेरने की तैयारी चल रही है। जबरदस्त गर्मी का मौसम शुरू हो गया है। आप सभी लोग महसूस कर रहे होंगे कि सर्दियों की अपेक्षा बिजली कटौती भयंकर रूप से चल रही है। बहुत सारे ग्रामीण हमें फोन पर बताते हैं कि दसों घंटा बिजली नहीं मिल पा रही है। वैसे अब बिजली की जरूरत पूरे साल की हो गई है और 24 घंटे की हो गई है, क्योंकि अब बिजली हमारे जीवन का हिस्सा हो गया है, मूलभूत आवश्यकताओं में शामिल हो गया है। एक आध टाइम भोजन न मिले चलेगा, लेकिन फोन और इंटरनेट यानी कि बिजली होनी चाहिए। ऐसे में बिजली की भयंकर कटौती जनता को बेहद परेशान कर रही है। मेघालय हाईकोर्ट ने हाल ही में मांग और आपूर्ति के संतुलन के कारण राज्य में जो बड़े पैमाने पर बिजली कटौती हो रही है, उसके लिए राज्य और उसके बिजली नियामक निकाय दोनों की घोर आलोचना की है और कहा है कि बिजली अब कोई विलासिता की चीज नहीं है। ये सुनिश्चित करना राज्य की जिम्मेदारी है कि जितनी मांग है बिजली की उसके अनुसार उसकी उपलब्धता की जाए और भविष्य में मांग यदि बढ़ती है तो उसके लिए भी योजनाएं पूरी की जाएं। यानी कि हाईकोर्ट ने लताड़ लगाते हुए यह कहा है कि राज्य को जितनी भी बिजली की आवश्यकता है उसकी पूर्ति करना राज्य सरकार की जिम्मेदारी है और आगे की जरूरतों को भी ध्यान में रखकर व्यवस्था करने की जिम्मेदारी राज्य की ही है। अब कौन सा राज्य सुनेगा कि नहीं सुनेगा ये तो समय बताएगा। वैसे सुनने में आ रहा है कि उत्तर प्रदेश वालों को इस समय 24 घंटे में 34 घंटे बिजली मिल रही है। इसकी तस्दीक तो यूपी वाले ही कर सकते हैं। आप यदि यूपी के हों तो नीचे लिख दीजिएगा। अब बात कर लेते हैं राहुल गांधी की। साल 2018 में राहुल गांधी ने कथित तौर पर उस वक्त के भाजपा अध्यक्ष amit shah का जिक्र करते हुए कहा था कि लोग हत्या के आरोपी व्यक्ति को भाजपा के अध्यक्ष के रूप में स्वीकार करेंगे, लेकिन कांग्रेस पार्टी में कभी भी इस तरह का अध्यक्ष स्वीकार नहीं किया जाएगा क्योंकि वे कांग्रेस को सर्वोच्च सम्मान देते हैं। राहुल गांधी के खिलाफ शिकायतकर्ता नवीन झा के हलफनामे के अनुसार भाषण और अभिव्यक्ति का मौलिक अधिकार है, परंतु ये उचित प्रतिबंधों के अधीन होता है। राहुल गांधी द्वारा दिया गया भाषण ये दर्शाता है कि उनके मन में किसी भी संगठन, निकाय या लोगों के समूह के मौलिक अधिकारों के प्रति कोई सम्मान नहीं है। राहुल गांधी द्वारा amit shah के बारे में यह कहा जाना कि वो हत्या के आरोपी हैं, ये पूरी तरह से झूठा है और फर्जी है, क्योंकि साल 2012 के दिसंबर महीने के एक आदेश में ग्रेटर मुंबई के सत्र न्यायालय ने amit shah को आरोप मुक्त कर दिया था। इसीलिए श्री amit shah अब आरोपी नहीं है, जिसकी वजह से 2018 में राहुल गांधी द्वारा दिया गया भाषण यानी कि amit shah को हत्या का आरोपी बताया जाना पूरी तरह से गलत है, फर्जी है। आपको बता दें कि राहुल गांधी ने इस मामले को समाप्त करने की याचिका कोर्ट में लगाई थी, जिस पर जवाब देते हुए ये बातें कही गई हैं। पिछले दिनों किस तरह से कर्नाटक में दिए गए भाषण को लेकर गुजरात की एक कोर्ट द्वारा राहुल गांधी को ऐतिहासिक रूप से सबसे बड़ी सजा दे दी गई, ये आप सबने देखा था। इसी तरह से और भी बहुत सारे मामले अलग-अलग राज्यों में राहुल गांधी के बयानों को लेकर बीजेपी समर्थित लोगों ने तैयार किए हैं। सवाल यह है कि ऐसे मामलों में कांग्रेस इतनी ज्यादा ढीली या कमजोर क्यों पड़ जाती है? वैसे इसे ढीलापन या कमजोरी कहना ठीक नहीं है, इसे लोकतंत्र की गुणवत्ता माना जाना चाहिए। हाल की बात करें तो कर्नाटक चुनाव के दौरान प्रधानमंत्री से लेकर गृहमंत्री तक ने हद से ज्यादा विवादित बातें कांग्रेस और सोनिया गांधी तथा राहुल गांधी के बारे में कही, गृह मंत्री ने तो यहां तक कह दिया, यहां तक दावा कर दिया कि यदि कांग्रेस की सरकार बनेगी तो कर्नाटक में दंगे होंगे, राज्य जलने लगेगा। जिसे लेकर शिवसेना सांसद संजय राउत का कहना है कि जनता देख रही है कि कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार बन गई है, लेकिन ना तो कोई दंगा हुआ और ना ही कर्नाटक जल रहा है। सवाल यह है कि बीजेपी के बड़े बड़े नेताओं द्वारा कही गई हद से ज्यादा विवादित बातें भी क्षम्य क्यों हो जाती हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।